Hey what's up guys, Anuj here and welcome to DSAOne course. और आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम insertion sort के बारे में। पिछली वीडियो में हमने देखा था बबल sort कैसे काम करता है। आज हम समझने वाले हैं insertion sort और बबल sort और insertion sort दोनों की दोनों time complexity आपकी बिग ऑफ एन स्क्वायर होती है। बट बबल sort के अंदर आपके कंपैरिजन काफ़ी सारे होते हैं, ठीक है। आपके एन स्क्वायर कंपैरिजन होते हैं वर्स्ट केस के अंदर। Insertion sort के अंदर आपके कंपैरिजन थोड़े कम होते हैं और थोड़ा सा ऑप्टिमाइज वर्जन होता है बबल sort के ऊपर। तो आगे बढ़ते हैं, इसे एक example समझने का ट्राई करते हैं। तो इस वाले example की समझने का ट्राई करते हैं कि किस तरीके से insertion sort काम करता है। तो insertion sort के अंदर होता है क्या बेसिकली, जरा वो समझ लेते हैं। तो फंडामेंटली इसके अंदर आपका एरे जो होता है वो दो पार्ट के अंदर डिवाइड होता है। पहला पार्ट होता है आपका सॉर्टेड, दूसरा पार्ट होता है आपका अनसॉर्टेड, ठीक है। तो ये अगर आपका एरे है, सपोज करो ऐसा कुछ एरे आपका बड़ा सा, तो इतना पार्ट सपोज करो आपका सॉर्टेड है, ये वाला पार्ट आपका सॉर्टेड होता है और ये वाला पार्ट आपका अनसॉर्टेड होता है, ठीक है। तो सॉर्टेड और अनसॉर्टेड, आपका काम क्या होता है, आपको एक अनसॉर्टेड एलिमेंट पिक करना होता है, ठीक है। आपने एक अनसॉर्टेड एलिमेंट पिक किया और इस एलिमेंट को सॉर्टेड एरे के अंदर उस जगह पर डालना है जहां पर इसकी असली पोजीशन है, जहां पर डालने के बाद एरे अभी भी आपका सॉर्टेड रहेगा। जैसे ही आपने इस एलिमेंट को उठा के कहीं भी डाल दिया, सपोज करो यहाँ पर डाल दिया इस जगह पर, तो आपका सॉर्टेड एरे थोड़ा सा बढ़ चुका है, ठीक है। पहले आपका इतना सॉर्टेड एरे था यहाँ से लेकर यहाँ तक, अब आपका सॉर्टेड एरे यहाँ से लेकर यहाँ तक हो चुका है, ठीक है। और आपका अनसॉर्टेड एरे थोड़ा छोटा हो चुका है। ऐसे ही करते रहते हैं करते रहते हैं हम, जिससे कि आपका हर इटरेशन के बाद आपका सॉर्टेड एरे जो है वो बड़ा होता जाता है, अनसॉर्टेड एरे आपका छोटा होता जाता है। जब तक कि आपका अनसॉर्टेड एरे जीरो ना हो जाए तब तक हम ये करते रहते हैं और फाइनली हमारे पास पूरा का पूरा एरे sort हो जाता है। तो इसका नाम insertion sort क्यों है, क्योंकि आप एक एलिमेंट लेते हो, जस्ट अगला एलिमेंट लेते हो और उसे उस जगह इंसर्ट करने का ट्राई करते हो जो उसकी असली पोजीशन है, ठीक है। इस सॉर्टेड पार्ट के अंदर जो उसकी असली पोजीशन है उस जगह पर आप इसे इंसर्ट कर देते हो, तो इसलिए हम इसे कहते हैं insertion sort. और इसका code भी बहुत ही सिंपल रहता है और मैं आपको जरा इस पर इंप्लीमेंटेशन करके दिखाता हूँ इस जगह पर कैसे काम करने वाला है ये। तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम इस वाले एलिमेंट को लेंगे। तो सबसे पहले हम बोलेंगे कि जो हमारा सॉर्टेड पार्ट है वो इतना है, ठीक है। ये वाला एलिमेंट, इतना पार्ट जो है वो हमारा सॉर्टेड है। इतना पार्ट सॉर्टेड कैसे बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि एक एलिमेंट है तो एक एलिमेंट तो ऑलरेडी सॉर्टेड होता है। अगर आपको एक एरे रखा है मतलब इसके अंदर सिर्फ एक ही एलिमेंट है तो वो ऑलरेडी सॉर्टेड है, राइट, क्योंकि किसी का कंपेयर ही नहीं करना आपको, तो वो एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है। तो आपका एट जो है वो एट के साथ ही रहेगा और ये एरे आपका सॉर्टेड है। तो इतना पार्ट सॉर्टेड है और इतना पार्ट आपका अनसॉर्टेड है। तो आपकी iteration basically i equals to one से स्टार्ट होगी। तो ये होगा zero one two three four five. तो वन से हम स्टार्ट करेंगे आगे और वन के साथ हम चेक करेंगे इस वाले एलिमेंट को कि क्या वन वाला एलिमेंट जीरो वाले एलिमेंट से छोटा है, तो हाँ ऐसा है। अगर ऐसा है तो हम इसे स्वैप कर देंगे, लेकिन स्वैप ऐसे ही नहीं करेंगे। आप देखोगे हम यहाँ पर जैसे जैसे स्वैप करते आते हैं तो हम एक तरीके से एलिमेंट को शिफ्ट करते रहते हैं, शिफ्ट करते रहते हैं तो हमें हमारा एलिमेंट जो है वो खत्म होता रहता है, मतलब उसकी जगह नहीं बचती उस जगह पर। तो आपको एक टेम्परेरी वेरिएबल बनाना पड़ता है जिससे कि आपका वो एलिमेंट लॉस्ट ना हो जाए कहीं पर। तो एक टेम्प भी बनाना पड़ेगा हमें, टेम्परेरी वेरिएबल के लिए कुछ भी नाम दे सकते हो इसको आप। और टेम्परेरी वेरिएबल के अंदर हम ये वाली वैल्यू रख देंगे जिसके साथ हम चेक कर रहे हैं। तो टेम्परेरी वेरिएबल के अंदर मैंने डाल दिया फोर।
ठीक है। जैसे आपने टेम्परेरी वेरिएबल के अंदर फोर डाला तो आप कह सकते हो कि ये टेम्परेरी वेरिएबल जो है यहाँ पर अब कुछ नहीं है, ठीक है। यहाँ पर अब आपका ये खाली हो गया एक तरीके से, आप इसे बोल सकते हो ये खाली है, ठीक है, यहाँ पर कुछ नहीं है। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर अब कुछ भी नहीं है और आप एट को चेक करोगे फोर के साथ, क्या eight is less than four? हाँ ऐसा है, तो आप एट को एक राइट स्वैप कर, एक राइट शिफ्ट कर दोगे, ठीक है, एट को एक राइट शिफ्ट कर दोगे तो एट पहले यहाँ पर था, अब एट यहाँ पर आ जाएगा। तो अब, अब आपका एरे ऐसा हो जाएगा। अब आप यहाँ पर आ चुके हो और अब इसके बाद किसी के साथ भी कंपेयर करने की जरूरत नहीं है, तो अब यहाँ पर आप अपने इस टेम्प वाले वैल्यू को डाल दोगे, तो टेम्प वाली वैल्यू आपकी यहाँ पर आ जाएगी फोर, ठीक है। तो इस तरीके से मैं आगे बढ़ रहा हूँ। आप देख रहे हो मैंने यहाँ पर स्वैपिंग नहीं की है, मैंने एट को पहले शिफ्ट किया यहाँ पर, और जब मैंने देखा कि अब आगे किसी के साथ कुछ मुझे कुछ कंपेयर नहीं करना, आगे कुछ भी नहीं कंपेयर करने के लिए, तो मैं इस टेम्प वैल्यू को यहाँ पर डाल दूंगा। और अब आप देख रहे हो इस इटरेशन के बाद आपका एरे जो सॉर्टेड एरे था, जो पहले इतना था, अब वो इतना हो चुका है, सॉर्टेड एरे थोड़ा बड़ा हो चुका है। तो ये वाला पार्ट आपका सॉर्टेड है, ये वाला पार्ट आपका अनसॉर्टेड है। अब अगेन हम अनसॉर्टेड एरे के अंदर से पहला एलिमेंट पिक करेंगे जो कि है ये वाला, और इसको चेक करते चलेंगे। तो टेम्प के अंदर हम डाल देंगे वन, ठीक है, टेम्प के अंदर ये वाली वैल्यू डाल देंगे, तो टेम्प के अंदर आ जाएगा ये। और अगेन हम वन के साथ एट को चेक करेंगे, क्या eight is small greater than one, तो हाँ एट वन से बड़ा है, तो एट को हम यहाँ पर एक राइट शिफ्ट कर देंगे, ठीक है। तो एट आ जाएगा राइट शिफ्ट होकर इस जगह पे, तो अब आपका एरे हो जाएगा फोर और यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा, एट आपका यहाँ पर आ जाएगा फाइव नाइन टू। तो आप देख रहे हो यहाँ पर वो जो हमने टेम्प वेरिएबल बनाया था उसको बनाने का फायदा क्या है, क्योंकि आपने जैसे यहाँ पर इसे स्वैप किया, एट को जैसे शिफ्ट किया, स्वैप नहीं किया, शिफ्ट किया, तो वैसे ही आपका ये वन गायब हो चुका है। तो जैसे आपने वन को गायब कर दिया तो वन को कहीं ना कहीं संभाल के रखना जरूरी था, इसलिए मैंने एक टेम्प वेरिएबल बना रखा है यहाँ पर, और वन अभी भी हमारे पास सेफ है यहाँ पर। ओके, तो हम चेक करेंगे फोर के साथ, क्या four is greater than one? हाँ फोर भी ग्रेटर देन वन है, तो फोर को भी एक राइट शिफ्ट कर दो, तो फोर, फोर को हम राइट शिफ्ट करके यहाँ पर ले जाएंगे। तो अब अगली इटरेशन में हो जाएगा हमारा, यहाँ पर हो जाएगा फोर एट फाइव नाइन टू, और यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा। जब कुछ भी नहीं होगा तो हम टेम्प को यहाँ पर डाल देंगे और ये वाली इटरेशन यहाँ पर खत्म हो जाएगी हमारी, ठीक है। तो फर्स्ट इटरेशन हमारी यहाँ पर खत्म हो गई थी, सेकंड इटरेशन हमारी यहाँ पर खत्म हो जाएगी, और इस इटरेशन के बाद देख रहे हो पहले आपका एरे इतना सॉर्टेड था, अब आपका एरे इतना sort हो चुका है, वन फोर एट इतना एरे आपका sort हो चुका है। ओके, तब हम फाइव के साथ कंपेयर करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो फाइव को चेक करते हैं, पहले तो फाइव को डालेंगे टेम्प के अंदर, तो टेम्प के अंदर आ गया फाइव। और हम चेक करेंगे एट को फाइव के साथ, क्या एट बड़ा है फाइव से? हाँ एट बड़ा है फाइव से, तो एट को हम एक राइट शिफ्ट कर देंगे, तो यहाँ पर रहेगा वन, यहाँ पर रहेगा फोर, एट राइट शिफ्ट हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका एट नाइन और टू ऐसे कैसे ही रहेगा, और अब आपका एरे ऐसा हो चुका है।
अब हम फोर के साथ चेक करेंगे फाइव को, क्या फोर फाइव से बड़ा है? नहीं, फोर फाइव से बड़ा नहीं है। तो जब जैसे आपको लगे कि अब आगे शिफ्ट करने की जरूरत नहीं है, तो आपको पता है फोर फाइव से बड़ा नहीं है, तो वहीं के वहीं आप टेम्प की वैल्यू को यहाँ पर डाल दोगे, ठीक है, क्योंकि फर्दर आगे भी कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं मिलने वाला जो कि फाइव से बड़ा हो, राइट। तो जैसे आपको कोई भी एलिमेंट दिखता है कि हाँ ये फाइव से बड़ा नहीं है या फिर इस टेम्प से बड़ा नहीं है, उसी टाइम पे आप लूप को ब्रेक कर दोगे और टेम्प के अंदर अपना एलिमेंट डाल दोगे और आप बोलोगे ठीक है आगे बढ़ते हैं, और अब सॉर्टेड हमारा एरे इतना हो चुका है। बात समझ में आ रही है? क्योंकि आपको पता है आगे तो आपको फोर से छोटे ही एलिमेंट मिलने वाले हैं, अगर फोर ही फाइव से बड़ा नहीं है तो उससे छोटे एलिमेंट फाइव से बड़े कैसे होंगे? सही बात है। तो लॉजिकली हमें अपने लूप को यहीं पर ब्रेक कर देना चाहिए और हमें आगे बढ़ जाना चाहिए। अब आप देख रहे हो पहले सॉर्टेड एरे आपका इतना था, अब सॉर्टेड एरे आपका इतना हो चुका है। अब आप नाइन के साथ चेक करोगे, क्या नाइन, तो पहले नाइन को डालेंगे टेम्प के अंदर, ठीक है, नाइन को डाला हमने टेम्प के अंदर, हम चेक करेंगे एट टेम्प से बड़ा है तो हाँ एट टेम्प से बड़ा नहीं है, तो आपको पता है एट टेम्प से बड़ा नहीं है तो आप यहीं पर अपना लूप ब्रेक कर दोगे और टेम्प के अंदर वापस इस जगह पे आपका वापस ये वाला टेम्प आ जाएगा, ठीक है, तो नाइन वापस यहाँ पर आ जाएगा और अब आपका एरे जो सॉर्टेड है वो एक और आगे बढ़ चुका है। वैसे वैसे का वैसा ही है, लेकिन अब आपका एरे जो है सॉर्टेड एरे इतना हो चुका है, ठीक है। अब ये हमारा एलिमेंट बचा है, इसको भी डाल देते हैं टेम्प के अंदर। अब टेम्प के अंदर आएगा टू और टू के साथ चेक करेंगे नाइन को, क्या नाइन जो है वो टू से बड़ा है? तो हाँ नाइन टू से बड़ा है, तो नाइन को एक शिफ्ट कर देंगे हम, तो हो जाएगा वन फोर फाइव एट और यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा और यहाँ पर आ जाएगा आपका नाइन, ठीक है। नाइन हमने एक शिफ्ट कर दिया और कुछ नहीं किया हमने, बस एक नाइन को शिफ्ट किया है, नाइन शिफ्ट हो गया। अब अगेन हम एट के साथ चेक करेंगे, क्या एट टू से बड़ा है? तो हाँ एट टू से बड़ा है, तो मैं ऐसे ही शिफ्ट कर देता हूँ, आपको टाइम बचेगा हमारा। तो एट को मैं डायरेक्टली शिफ्ट कर दूंगा यहाँ पर, तो एट यहाँ से आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। हम चेक करेंगे फाइव के साथ, क्या फाइव टू से बड़ा है? हाँ फाइव भी टू से बड़ा है, तो फाइव को एक शिफ्ट कर देंगे आगे, फाइव आ जाएगा यहाँ पर। अब चेक करेंगे फोर, क्या फोर टू से बड़ा है? हाँ फोर भी टू से बड़ा है, फोर को एक शिफ्ट कर देंगे आगे, तो फोर आ जाएगा यहाँ पर। हम चेक करेंगे क्या वन टू से बड़ा है? तो वन टू से बड़ा नहीं है, तो यहीं पर हम रुक जाएंगे और टू को यहाँ पर डाल देंगे, ठीक है। और हमारा अब आगे ये सॉर्टेड एरे हो चुका है, इसके आगे कुछ नहीं बचा, तो हमारा पूरा का पूरा एरे sort हो चुका है फाइनली, ठीक है। तो हर इटरेशन में आपका एक एक करके एलिमेंट sort होते आते हैं, तो आपका आगे होता है सॉर्टेड पार्ट, पीछे होता है अनसॉर्टेड पार्ट। अनसॉर्टेड एरे के अंदर से हम एक एलिमेंट पिक करते हैं और उस एलिमेंट को उस जगह पर इंसर्ट करने का ट्राई करते हैं जहां पर उसकी असली पोजीशन है आगे वाले सॉर्टेड एरे के अंदर। इस तरीके से हम आगे बढ़ते रहते हैं, हमारा सॉर्टेड एरे बड़ा होते आता है और फाइनली हमारा पूरा का पूरा एरे sort हो जाता है। इस चीज़ को जरा code करके देख लेते हैं। अच्छा code करना है तो बहुत ही सिंपल है, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा एन आपका सिक्स था तो हमने वन से स्टार्ट किया था, ठीक है। तो वन से स्टार्ट किया, टू थ्री फोर फाइव, आगे तक हम बढ़ते आ रहे हैं। तो हमारा जो आउटर लूप होगा वो यहाँ से स्टार्ट होगा वन से, और जो इनर फॉर लूप होगा वो हमारा ऐसे करके आगे बढ़ रहा है, ठीक है। इनर लूप आपका इस तरीके से आगे बढ़ रहा है, राइट साइड से पीछे की साइड आ रहे हैं हम, ठीक है। तो आउटर लूप जो है वो इस साइड जा रहा है, इनर लूप जो है वो डिक्रीमेंट हो रहा है। तो यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंट होने वाला लूप बबल sort से, तो जरा अटेंशन देंगे यहाँ पे हम, जिससे कि हम ठीक से समझ सकें insertion sort कैसे काम करता है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा आउटर लूप आएगा, तो आउटर लूप हमारा वन से लेकर एन तक चलेगा। तो फॉर।
ठीक है, तो ये हमारा आउटर लूप हो चुका है। अब आउटर लूप के अंदर सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले हम इस एलिमेंट को ले रहे हैं और इसको टेम्प में डाल दे रहे हैं, राइट। हमेशा हम यही करते हैं, सबसे पहले पहले एलिमेंट को लेते हैं और उसे टेम्प में डाल देते हैं। जब भी हम स्टार्ट कर रहे हैं हम यही चेक कर रहे हैं कि अनसॉर्टेड एरे के अंदर जो भी पहला एलिमेंट है उसको पहले टेम्प के अंदर डालो। तो हमने टेम्प वेरिएबल बना रखा है, तो इन टेम्प, और टेम्प के अंदर हमें डाल देना है ये वाला एलिमेंट ए आई, ठीक है, इसको डाल दिया हमने टेम्प के अंदर। अब हम आगे बढ़ना स्टार्ट करेंगे, तो इसे किसी एक पर्टिकुलर केस के लिए समझने का ट्राई करते हैं। सपोज करो इस वाले केस को देखते हैं जहां पर हमारा एरे इतना sort हो चुका है वन फोर एट और हमारा आई यहाँ पर आ चुका है और हमने इस वाले एलिमेंट को टेम्प के अंदर डाल दिया, ठीक है। तो मैंने फाइव को टेम्प के अंदर डाल दिया, सपोज करो, ठीक है, मैं बीच में से कोई भी इटरेशन पकड़ लिया जिससे कि हमें समझना आसान हो। मैंने इस वाले एलिमेंट को डाल दिया टेम्प के अंदर और टेम्प के अंदर हमारा ए आई आ चुका है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इस वाले एलिमेंट को इससे चेक कर रहा हूँ, ठीक है। तो हम राइट साइड से लेफ्ट साइड आ रहे हैं, तो हमारी जे की वैल्यू कितनी है, जे की वैल्यू है, ये हमारी आई है, ठीक है, जे की वैल्यू है आई माइनस वन और आई माइनस वन से लेकर हम यहाँ तक जाएंगे, ठीक है। आई माइनस वन से कब तक जाएंगे, जब तक कि हमारा आई जो है, जे जो है वो greater than equal to zero है। और साथ ही साथ कब तक जा रहे हैं, जब तक कि मुझे पता है कि जो टेम्प वाला एलिमेंट है उससे बड़ा एलिमेंट यहाँ पर एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। तो समझने का ट्राई करेंगे। सबसे पहले तो एक जे बनाऊंगा मैं जिसकी इनिशियलाइजेशन होगी आई माइनस वन से, तो इंट जे जो कि आई माइनस वन से स्टार्ट होगा, ठीक है। ये तो हमें समझ में आएगा। जस्ट एक पिछला एलिमेंट लेंगे, हर बार एक पिछले एलिमेंट से स्टार्ट कर रहे हैं, तो जे हमारा यहाँ से स्टार्ट होगा। और एक मैं लूप बनाऊंगा यहाँ पे, मैं वाइल लूप बना दे रहा हूँ, आप कोई सा भी लूप बना सकते हो, फॉर लूप भी बना सकते हो। यहाँ पर थोड़ा कन्वीनियंस रहेगा इसलिए मैं वाइल लूप बना रहा हूँ यहाँ पर। तो while j is greater than equals to zero, ठीक है, जब तक जे आपका greater than equal to zero है, मतलब जब तक कि आपका जे यहाँ तक है तब तक ही जाएंगे, इसके आगे तो नहीं जा सकते, है ना, जे माइनस वन हो जाएगा तो एरे खत्म हो जाएगा, ये है। और साथ ही साथ एक और चीज़ क्या करेंगे कि ये कि ये वाला एलिमेंट जो है, जो कि जेथ पोजीशन पे है, वो वाला एलिमेंट अगर इस वाले एलिमेंट से बड़ा है तभी जाएंगे, ठीक है। तो a of j should be greater than temp element, ठीक है। तो while j is greater than equal to zero and a of j is greater than temp, अगर बड़ा नहीं है तो वहीं के वहीं ब्रेक कर जाओ, ठीक है। लेकिन अगर बड़ा है और साथ में j greater than equal to zero है तब आपको ये करना है। और करना क्या है इसके अंदर, हम अपने इस वाले जेथ एलिमेंट वाले एलिमेंट को एक राइट शिफ्ट कर देंगे, राइट। तो ये वाला एलिमेंट एक राइट शिफ्ट हो जाएगा। राइट शिफ्ट मतलब एक स्वैप ऑपरेशन हो रहा है बस जे प्लस वन के साथ, राइट। तो आपका a of j plus one के अंदर ए ऑफ जे आ जाएगा। मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, अगर ऐसा हो रहा है, अगर ऐसा पॉसिबल है तो आप बोल दोगे कि a of j plus one equals to a of j, ठीक है, ये हो गया। और साथ में एक जे माइनस माइनस कर देंगे, ठीक है, तो इतना हो गया हमारा। और जैसे ही ये वाला लूप खत्म होता है हमारा, कभी भी ये वाला लूप खत्म होता है, सपोज करो यहाँ पर हमारा लूप खत्म हो गया था, जब हमने देखा कि फाइव एट बढ़ा है, हाँ एट बढ़ा है, तो हमने एट को एक राइट शिफ्ट कर दिया था। देन हमने फोर के साथ चेक किया तो फोर क्या फोर फाइव से बड़ा है, तो फोर फाइव से बड़ा नहीं था, तो ये वाला यहाँ पर फॉल्स हो गया था, तो हम बाहर आ जाएंगे इस वाले लूप से। और अब हमने क्या किया, इस वाले एलिमेंट में इस जो ये जो A of A of J, J तो यहाँ पर आ चुका था, A of J plus one के अंदर जो टेम्प की वैल्यू है उसे डाल देंगे, ठीक है। तो A of J plus one के अंदर डाल देंगे हम टेम्प को, तो हम डाल देंगे A of J plus one equals to temp, और यहाँ पर हम इसे ख़त्म कर देंगे। तो ये हमारा वाइल लूप है और ये हमारा फॉर लूप है। तो इसको code करना यार हमेशा ऐसे ही करना होता है, आपको लॉजिक तो पता चल ही गया हुआ, ठीक है, आपको code रटना नहीं है, आपको लॉजिक समझना है। लॉजिक हमें ऑलरेडी पता चल चुका है किस तरीके से हमारा सॉर्टेड एरे होता है, एक अनसॉर्टेड एरे होता है और किस तरीके से काम कर रहा है। उसके बाद अगर आपको code करना है तो कोई भी एक केस पकड़ लो, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पर ये वाला केस पकड़ लिया जहाँ पर टेम्प हमारा फाइव है, और उसके बाद सॉल्व करने का ट्राई करो, ठीक है। बहुत ही सिंपल से यहाँ पर code हो चुका है। तो अब जरा इसे ड्राई रन करके भी देख लेते हैं। तो सपोज करो टेम्प हमारा यहाँ पर था फोर, ठीक है, तो टेम्प के अंदर हमने डाल दिया फोर, और जे होगा हमारा आई माइनस वन, तो आई है हमारा वन, जे होगा हमारा जीरो, और जब तक जे ग्रेटर देन जीरो है तो हाँ जे ग्रेटर देन जीरो है, और साथ में क्या A of J is greater than temp, तो मतलब क्या ये एट जो है वो फोर से बड़ा है, तो हाँ बड़ा है। तो जैसे ये बड़ा है तो आप इस वाले को एक राइट शिफ्ट कर दोगे, मतलब इस जगह पे A of J plus one के अंदर आ जाएगा ए ऑफ जे, तो एट आ गया है यहाँ पर। और आई आ, उसके बाद हमने जे माइनस माइनस कर दिया, तो जे पहले जीरो था, अब जे हो जाएगा माइनस वन। तो क्या J greater than equal to zero है? नहीं, जे हो गया माइनस वन, तो वो greater than equal to zero नहीं है। तो इस वाले लूप से आप बाहर आओगे और A of J plus one, तो जे आपका माइनस वन हो चुका था, राइट, माइनस वन यहाँ पर जे हो चुका है, तो A of J plus one मतलब ए ऑफ जीरो, उसके अंदर आप डाल दोगे टेम्प को, तो टेम्प को हमने यहाँ पर डाल दिया और हमारी ये इटरेशन यहाँ पर खत्म हो गई है। अब हमारा आई जो हो जाएगा वो हो जाएगा टू। अब हमारा आई टू हो चुका है और इतना एरिया हमारा सॉर्टेड है। अब हमारा आई टू हो चुका है, तो टूथ एलिमेंट जो है उसको मैं डाल दूंगा टेम्प के अंदर, तो वन जो है वो चला जाएगा हमारे टेम्प के अंदर, तो टेम्प के अंदर आ जाएगा वन। और अब मैं चेक करूंगा इसके साथ, ठीक है, जे हो जाएगा हमारा एट, और एट को मैं चेक करूंगा वन से, तो क्या एट बड़ा है वन से? हाँ एट बड़ा है वन से, तो हम A of J plus one के अंदर डाल देंगे एट, तो एट हमारा यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद हमारा जे माइनस माइनस होगा, तो अब जे हमारा यहाँ पर आ जाएगा फोर पे, और मैं फोर को चेक करूंगा टेम्प के साथ, क्या फोर बड़ा है टेम्प से? हाँ फोर भी बड़ा है टेम्प से, तो फोर को मैं शिफ्ट कर दूंगा एक और, तो फोर मेरा यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब फोर मेरा यहाँ पर आ चुका है, एट मेरा यहाँ पर आ चुका है, और अब मेरा जो जे है वो हो जाएगा माइनस वन, तो जे जैसे ही माइनस वन होगा तो वैसे हम इस वाले लूप से बाहर आ जाएंगे और A of J plus one के अंदर डाल देंगे टाइम को, तो वन आ जाएगा हमारा यहाँ पर, ठीक है। तो अगेन हमारी इटरेशन यहाँ पर खत्म हो गई, इतना एरिया हमारा sort हो चुका है। अब हमारे आई की वैल्यू हो जाएगी थ्री, ठीक है। तो ये हमारा एलिमेंट जो है फाइव वो आ जाएगा हमारा टेम्प के अंदर, तो फाइव हमारे यहाँ पर आएगा। हम इसके साथ चेक करेंगे क्या एट फाइव से बड़ा है, तो हाँ एट फाइव से बड़ा है, तो जैसे ही बड़ा है तो एट को हम शिफ्ट कर देंगे एक, तो एट आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। एट आ गया यहाँ पर आपका। उसके बाद आप फोर के साथ चेक करोगे, क्या फोर आपका फाइव से बड़ा है, तो फोर आपका फाइव से बड़ा नहीं है, तो आप ये वाली कंडीशन हिट कर जाओगे, ठीक है, आपका वो बड़ा नहीं है तो आप वाइल लूप से बाहर आ जाओगे और ए ऑफ जे प्लस वन, तो आपका ए ऑफ जे था, जे था आपका वन, ठीक है, जे आपका वन था, तो आप A of J plus one मतलब ए ऑफ टू के अंदर डाल दोगे वो टेम्प वैल्यू, तो यहाँ पर आपका फाइव आ जाएगा, तो one four eight, one four five eight इतना आपका एरे sort हो चुका है। अब आगे बढ़ते हैं, अब आपका आई की वैल्यू हो जाएगी फोर, ठीक है, आई की वैल्यू फोर हो गई तो आपका जो नाइन है वो टेम्प के अंदर आ जाएगा, तो टेम्प के अंदर आ जाएगा हमारा नाइन। और हम चेक करेंगे क्या जे हो जाएगा हमारा ये वाली पोजीशन, ठीक है, तो क्या जे ग्रेटर देन जीरो है, हाँ है। क्या ए ऑफ जे मतलब क्या एट नाइन से बड़ा है, क्या एट नाइन से बड़ा है, नहीं एट नाइन से बड़ा नहीं है, तो ये वाइल लूप यहीं पे ब्रेक हो जाएगा और हम बोल देंगे कि A of J plus one मतलब इस पोजीशन पर वापस टेम्प को डाल दो, तो नाइन को हमने वापस यहीं पर डाल दिया। अब आपका एरे ये हो चुका है, ठीक है, one four five eight nine two. अब हमारा यहाँ पर आ चुका है आई और हमने इसको टेम्प में डाला तो टू को हमने डाल दिया टेम्प के अंदर। उसके बाद हम चेक करेंगे इस एलिमेंट के साथ क्या ये एलिमेंट इससे बड़ा है, हाँ बड़ा है, तो हम इसको यहाँ पर डाल देंगे, नाइन यहाँ पर आ जाएगा। तो हम एट के साथ चेक करेंगे, एट भी बड़ा है तो एट भी यहाँ आ जाएगा। ऐसे करते करते हम यहाँ पर आएंगे, वन तक आ जाएंगे। क्या वन बड़ा है टू से, वन बड़ा है टेम्प से, तो वन टेम्प से बड़ा नहीं है, ठीक है, तो हमारा ये कंडीशन फॉल्स होगी और हम यहाँ से ब्रेक कर जाएंगे। तो जिस टाइम पर ब्रेक हुआ था उस टाइम पर हमारे जे की वैल्यू थी जीरो, ठीक है, जे की वैल्यू जीरो थी, तो हम बोलेंगे जे प्लस वन के अंदर मतलब इस जगह पर डाल दो टेम्प को, तो टेम्प को हमने यहाँ पर डाल दिया और टेम्प अपनी असली जगह पर आ चुका है और ये पूरा का पूरा एरे sort हो चुका है। आपका ये वाला फॉर लूप यहाँ पर ब्रेक हो जाएगा और हमारा फाइनली पूरा का पूरा एरे sort हो जाएगा। और यही होता है, ठीक है, बेसिकली इतना ही होता है insertion sort. आपको एक code भी समझ में आ गया होगा, बहुत ही सिंपल सरल शब्दों में मैंने code लिखा हुआ है, जो मैंने आपको बताया था कि आगे वाला पार्ट आपका सॉर्टेड होता है, पीछे वाला पार्ट आपका अनसॉर्टेड होता है, उस तरीके से चलें। और वैसे ही ये वाला code हमने आगे बढ़ाया। बेसिकली ऊपर वाला जो लूप है वो आपको आगे बढ़ाता रहता है और जो नीचे वाला लूप है, अंदर वाला लूप है, वो आपको राइट से लेफ्ट की तरफ बढ़ता है, ठीक है। इसकी time complexity बात करें तो again big O of N square रहती है, बट यहाँ पर नंबर ऑफ, uh, स्वैप्स या फिर नंबर ऑफ ऑपरेशंस जो होते हैं वो बबल sort के मुकाबले थोड़े कम होते हैं, इसीलिए ये बबल sort के ऊपर एक ऑप्टिमाइजेशन भी कहा जाता है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को insertion sort समझ में आ गया होगा इस वीडियो से। अगर आपको अच्छी लगी वीडियो तो लाइक कर सकते हो, कर सकते हो चैनल को सब्सक्राइब, और मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो के अंदर जहां पर हम सिलेक्शन sort को देख रहे होंगे कि वो कैसे काम करता है, ठीक है। मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।